धरा रिशब की बात सुनकर मुस्कुराते हुए हां में सिरहिला रही थी और तभी रिशब वहां से जाने लगा धरा ने रिशब का हाथ पकड़ा और उसके गाल पर बड़े प्यार से किस किया धरा ने जैसे ही रिशब के गाल पर किस किया रिशब जो धरा का हाथ पकड़े था उसने धरा के हाथ पर किस किया और बाये करते हुए जल्दी से केचन से बाहर निकलाया और अपने मम्मी के साथ घर चला गया जैसे ही रिशब गया, धरा सारा काम फिनिश करने के बाद दादी को उनके कमरे में सुला कर अपने रूम में गई और रिशब की कही बात को सोच कर मुश्कुराने लगी जैसे ही बारा बजे, धरा रिशब के कॉल का ही वेट कर रही थी तुरंत ही रिशब ने धरा को वीडियो कॉल किया धरा ने तुरंत ही रिशब का कॉल रेसीव किया और दोनों ने एक दूसरे के चहरे को देख कर हैपी न्यू येर विश किया रिशब धरा की तरफ देख कर बोला पता है, मैं यही जाता था कि इस बार सब से पहने मैं तुम्हारा चेहरा देखू और देखो, साल की शुरुवात मैंने तुम्हारा चेहरा देखकर की है और अब देखना, मेरा ये साल कितना अच्छा बीतेगा धरा रिशब की बात सुनकर मुस्कूराने लगी और बोली रिशब आज का हम पूरा दिन एक साथ नहीं बिता सकते क्या रिशब ने धरा की बात सुनकर कहा धरा ने तुरंथ पूछा और अगर दादी ने पूछा तो क्या बताओगे रिशब ने धरा के बात सुनकर कहा रिशब की बात सुनकर धरा उसकी तरफ देखकर बड़े प्यार से मुस्कुराती जा रही थी तब ही रिशब ने कहा अब तुम कुछ बोलोगी भी या बस इस तरह से मेरी बाते सुनकर मुस्कुराती ही रहोगी धरा ने रिशब की बात सुनकर कहा कि हाँ बोलूँ मैं तो बस यही सोच रही हूँ कि मैं सच में कितनी लखी हूँ जिए मेरी लाइफ में तुम आए मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं भी किसी के लिए इतनी इंपोर्टेंट हो सकती हूँ और कोई मुझसे इतना प्यार कर सकता है रिशब ने धरा की बात सुनकर बिना किसी जिजग के का तुम मेरे लिए इंपोर्टेंट नहीं मेरे जीने की बज़ाओ धरा और लगी तुम नहीं लगी मैं हूँ जो तुम मुझे मिली जरूर मैंने कोई अच्छे कर्म किया हूँ जो भगवान ने उसका फल बना कर तुम्हें मेरी जिन्दकी में बेजा रिशब की बात सुनकर धरा की आखों में आसु आ गए और वो उसकी तरफ देखकर मुस्कूरा ही रही थी रिशब ने जैसे ही धरा की आखों में आसु देखे उसने धरा को सकती से मना करते हुए कहा रिशब की बात सुनकर धरा ने अपने इमोशन्स को कंट्रोल किया और इतने सीरियस टॉपिक को चेंज करते हुए कहा अच्छा तो मिस्टर रिशब आप मुझे ओर्डर दे रहे हैं रिशब ने हां में सिर हिलाते हुए कहा रिशब की बात मान कर धरा ने कॉल कट कर दिया उधर मिहीर ने भी आलिया को कॉल किया और उन दोनों ने भी एक दूसरे को नियू यर विश किया तभी आलिया ने कहा मिहीर ने आलिया की बात सुनकर कहा वैसे तुम आज कहां बिजी थी जो इतना ज्यादा थक गई हो और क्या कर रही थी आलिया ने उसकी बात का जवाब देते हुए कहा मिहीर ने आलिया की बात सुनकर कहा अच्छा तो पिर ठीक है, तुम ठक गई होगी, जाओ रेस्ट कर दो, बाई वाइफी, मैं भी सोने जा रहा हूँ के? अगले दिन सुबह न्यू यर का दिन है, और सभी लोग इधर उधर पार्टी करने में बिजी है, सुबह उठते ही मिहिर फ्रेश होकर घर से बाहर निकला, और मिहिर सोची रहा था कि वो कहां जाए, क्योंकि सारे वर्कर्स की छुट्टी हो गई थी, इस टाइम सिर्फ टी हा अंकल के पास चला जाता हूँ, कुछ देर बैठकर उनसे बाते भी कर लोगा, क्योंकि वो भी तो अकेली है, मिहिर इतना सोचकर फूलो का एक गुलदस्ता लेकर चेतन के घर पहुचा, उसने दर्वाजा खटाया, और चेतन ने तुरंत ही दर्वाजा खोल दिया, मिहिर को इतनी सुबए सुबए अपने घर पर देख कर, चेतन ने थोड़ा हैरान होते हुए कहा, अरे मिहिर बेटा तुम इतनी सुबए सुबए, आओ अंदर आओ, चेतन के बोलाने पर मिहिर तुरंत उसके घर के अंदर आया, और चेतन को वो फूलो का गुलदस्ता देते हुए बोला, हैपी नियू यर चेतन अंकल, एक्चिली इस टाइम मैं शेहर में अकेला था, मेरे सारे फ्रेंड्स अपने अपने होम टाउन गए हुए हैं, और फिर मैंने सोचा आप धी अपने घर में अकेली तो होंगे, तो क्यों न मैं आपके साथ आकर नियू यर सेलिबरेट कर मिहिर बोली रहा था कि तभी उसके हाथों से फूलों का गुलदस्ता अपने हाथ में लेते हुए उन्होंने का, बहुत अच्छा किया जो तुम आ गए बिटा, वैसे भी मैं अकेले घर में बोर ही तो हो रहा था, आओ, चलो बैटकर थोड़ी बाते करते हैं, तभी मिहिर ओए, एक मिनट मैं बस अभी आया, मिहिर को फिर से उठकर बाहर की तरफ जाते देखकर चेतन अपने मन में सोचने लगा, अब इसे क्या हुआ, अभी अभी तो आया था, इतनी जल्दी यह बाहर की तरफ क्यो जा रहा है, मिहिर बाहर से दो मिनट बाद अपने हाथ में एक शैंपेइन की बोटल लेकर आया, मिहर के हाथ में शैंपेइन की बोटल दे कर, चेतन ने मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा, तो ऐसे सेलिब्रेट करेंगे हम न्यू येर, हाँ? मिहर ने हाँ मैसिर हिलाते हुए कहा, हाँ आज तो थोड़ी सी पी ही सकते हैं, क्यों अंकल? म उधर धरा अपने घर में सुबह उठकर दादी को पहले ही New Year विश्च कर चुकी थी और धरा दादी के साथ Breakfast कर रही थी तभी रिशब अंदर आते हुए बोला Happy New Year दादी दादी ने जैसे ही रिशब की तरफ देखा तो दादी खुश होते हुए बोली Happy New Year बेटा आओ अंदर आजाओ मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी कि तुम आज यहां आजाओगे रिशब दादी से बात करते करते उनके बगल में आकर बैट गया और धरा अभी नहा कर निकली थी तो उसके बाल भीगे हुए थे और आधे बाल मुझ पर भिखरे हुए थे जिससे धरा काफी ज्यादा सुन्दर लग रही थी रिशब धरा की तरफ देखते हुए बोला अगर तुम दोनों सेंटर जा रहे हो तो मैं यहाँ पर क्या करूंगी एक काम करो ने रिशब मुझे तुम अपनी मम्मी के पास छोड़ दो और वापसी में तुम लोग वहीं आ जाना रिशब ने तुरन धामे से रहिलाया और धरा की तरफ देखकर कहा तो चलिए धरा मैं रिशब की बात सुनकर धरा की दादी ने कहा बस दो मिनट रुको रिशब बेटा धरा ने नाश्ता नहीं किया है वो नाश्ता कर ले उसके बाद चले जाना तो बैठो तुम दोनों मै अभी अपने कमरे से अपनी दवाईया लेकर आती हूँ बहुत जादा बुड़ा पागया है दादी के उठकर जाते ही रिशब धरा की तरफ देखकर बड़े प्यार से बोला वैसे बिखरे बालों में तुम और भी ज्यादा सुनगर लगती है धरा रिशब की बात सुनकर म ऐसे धरा तुम बिल्कुली बुलक कड़ो अभी कली तो तुमने कहा था कि तुम मम्मी और दादी के लिए गिफ्ट बना रही हो क्या तुम गिफ्ट सेंटर से लेकर आई थी धरा ने नामे सिर हिलाते हुए कहा अरे हाँ मैं तो भूली गई हो गौड गिफ्ट तो सेंटर पर यह है चलो अच्छी बात है हम अभी चलकर गिफ्ट उठा लेंगे धरा ने जल्दी जल्दी ब्रेफस्ट किया और रेडी होने के लिए अपने रूम में चली गई धरा रेडी होने के लिए गई और उसने कपड़े चेंज किये धरा ने आज बालों को खुला रखा और इसने थोड़ा मेकप करते हुए कहा आज रिशब के साथ घूमने का प्लैन है पता नहीं रिशब कहां कहां लेकर जाएगा इसलिए काम करती हूं थोड़ा सा मेकप करती हूं धरा ने थोड़ा मेकप किया और वो रिशब के साथ घर से बाहर निकली रिशब ने पहले दाद को एक रुमाल देते हुए कहा रिशब ये रुमाल मैंने तुम्हारे लिए बनाया था देखो शायद तुम्हें पसंद आए ये वही रुमाल था जिस पर धरा ने D और R लिखा था रिशब ने उस रुमाल को चारो तरफ से गोमा कर देखा और जहां पर D और R लिखा था उसने रुमाल की उस जगह पर किस करते हुए कहा बहुत अच्छा है और तुम्हें पता है जब तुमने रुमाल बनाया था तब ही मैंने इसे देख लिया था लेकिन तुम इसे मुझसे छिपा रही थी इसलिए मैंने तुम्हें पता लगने नहीं दे, मैंने जब से इसे देखा है, मुझे तब से ही ये बहुत पसंद है, इसे मैं हमेशा अपने साथ रखूँगा, थैंक यू सू मुच, धरा रिशब की बात सुनकर काफी ज्यादा खुश हो गई, और धरा अपने केबिन से बाह हमें चलना कहा है, रिशब ने गहरी सांस ली और कहा, हाँ, अब हम मूवी देखने चलेंगे, और तुम मना नहीं करोगी, ओके, धरा ने हा में सिर हिलाया, और वो दोनों एक साथ मूवी देखने के लिए चले गए, ओल्ड सिटी में मिहीर चेतन के साथ शैंपेन पी कर हाँ, ठीक है, फिर अगर तुम्हें फ्री टाइम मिले तो आ जाना, ओके, मिहर ने मुस्कुराते हुए हा में अपना सिर हिलाया और सीधा चेतन के घर से बाहर निकले, मिहर ने काफी ड्रिंक की थी, और उसका कहीं भी बाहर जाने का प्लैन नहीं था, तो उसने रास्ते मे फोन बजया, रिशब ने धरा की तरफ देखकर कहा, ममी कॉल कर रही है, एक मिनट, पहले मैं ममी से बात कर लेता, धरा ने रिशब की बात सुनकर हाँ में सिर हिलाया और रिशब ने कॉल पिक अप करके कहा, हेलो ममी क्या हुआ, रिशब की ममी ने गबराते हुए कहा, धरा की दादी, रिशब ने जैसे ही अपनी ममी के मुझ County ये बात सुनी, रिशब ने घबराते हुए कहा, क्या हुआर दादी को, हम अभी आते हैं, आप चिंते मत करो, ठीक है, हम दोनों अभी आते हैं क्या हुआ आखिर धरा की तादी को? क्यों रिशब की मम्मी इतने ज्यादा परेशान थी? क्या निउयर वाले दिन कोई अब शकुन होने वाला है? जानने के लिए सुनते रहिए रईस जादा सिर्फ और सिर्फ पॉकेट एफेम पर